हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? 3 मई 2021 इंडियन एक्सप्रेस में एक जो आर्टिकल छपी थी regarding the shift in Earth's axis, यानी कि जो अर्थ की जो एक्सिस है, जिस एक्सिस के बेसिस पे अर्थ जो है स्पिन करती है, इसमें थोड़ी सी शिफ्ट हुई है। तो ये शिफ्ट जी जो हुई है इसके वजह से अभी ये बोला गया है कि डेज वुड बी लॉन्गर। तो इसका मेन पीछे का जो हम लोग टेक्निकल एस्पेक्ट जो है उसको स्टडी करेंगे यहाँ पे, और मेनली इसके जो कॉजेस के बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिए फ्रॉम फिजिकल ज्योग्राफी जो आपके जीएस पेपर वन या फिर प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो का एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इस तरह आपको मिलते रहे। और इस वीडियो का जो नोट है आपको वेबसाइट में हमारी मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने वेबसाइट का लिंक दे दिया है, वहां से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो रिसेंटली अमेरिकन जियोफिजिकल यूनियन, तो इस जो जियोफिजिकल यूनियन के एक जो रिसर्च लेटर है, जो जियोफिजिकल रिसर्च लेटर में ये कहा गया है कि अर्थ की जो एक्सिस ऑफ रोटेशन है, यानी कि देखिए ये जो अर्थ है ये अपनी जो एक्सिस ऑफ रोटेशन के हिसाब से स्पिन करती है, तो इसमें थोड़ी सी शिफ्ट हुई है। और इस शिफ्ट का जो मीनिंग, जो इसका मेन कॉज बताया गया है, मेल्टिंग ऑफ ग्लेशियर्स। अभी मेल्टिंग ऑफ ग्लेशियर्स के वजह से कैसे ये शिफ्ट हुई है, इसके मैकेनिज्म के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो ये जो स्टडी करने की वजह से जो भी डेटाज लिए गए हैं, जो भी कैलकुलेशंस किए गए हैं, ये नासा का जो ग्रेविटी रिकवरी क्लाइमेट एक्सपेरिमेंट जो है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम लोग ग्रेस मिशन भी बोलते हैं। कभी-कभी ऐसे छोटे-छोटे टॉपिक्स आपको पूछे जा सकते हैं कि ग्रेस मिशन कौन सी स्पेस एजेंसी का है, ये नासा का है, याद रखिएगा। छोटी-छोटी पॉइंट्स आपको यहां से पूछे जा सकते हैं। अभी देखिए ये जो थोड़ी सी शिफ्ट हुई है ईस्टवर्ड, जो, अ, स्पिन ऑफ एक्सिस जो हुई है, इससे क्या हुई है कि हमारे डे टू डे लाइफ पे इसका कुछ इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि डे लाइट जो है, डे टाइम जो है, ये जस्ट फ्यू मिली सेकेंड्स का यहाँ पे चेंजेस होंगे, तो बहुत ज्यादा आपको कुछ भी समझ में भी नहीं आएगा। तो इतनी घबरा की, घबराने की बात नहीं है। लेकिन यहाँ पे देखिए मेन जो यहाँ पे रीजन है, इसके वजह से, जिस रीजंस के वजह से ये हो रही है, ये थोड़ी सी सोचने वाली बात है। तो अगर देखेंगे मेन हम लोग, अ, अर्थ का अगर ये देखिए, तो ये अगर मेन एक्सिस है, तो इस एक्सिस से जो भी एक्सिस के थ्रू अर्थ स्पिन करती है, ये थोड़ी सी टिल्टेड होती है। तो ये बोला जाता है कि ये जो टिल्ट होती है 23.5 डिग्री ये टिल्ट होती रहती है। तो इसके हिसाब से अर्थ यहाँ पे जो है रोटेट कर, स्पिन करती रहती है। और ये जो है अर्थ की जो सेलेस्टियल इक्वेटर, तो ये पॉइंट जो हो गया, ये पॉइंट जो है नॉर्थ पोल और ये जो सेलेस्टियल साउथ पोल यहाँ पे हो जाता है और ये इसका जो एंगल ये जो है 90 डिग्री, यानी कि जो सेलेस्टियल इक्वेटर है ये 90 डिग्री एंगल जो through the spin of axis के साथ करती है। और ये जो सेलेस्टियल इक्वेटर आप देख सकते हैं कि ब्राजील और इन अगर एशिया, साउथ ईस्ट एशिया के बारे में बात करेंगे तो मालदीव्स के नीचे से जाती है। अफ्रीका के थोड़े से कंट्रीज को भी यहाँ पे जो टच करके चली जाती है जो सेलेस्टियल इक्वेटर। तो थोड़ा सा इसके बारे में समझेंगे तो अर्थ एक्सिस ऑफ रोटेशन, तो ये अर्थ एक्सिस ऑफ रोटेशन यानी कि अर्थ जो स्पिन करती है एक एंगल, एक जो एक लाइन के थ्रू ये स्पिन करती है, तो ये जो होती है ये earth axis of rotation, okay. तो ये जो स्पिन करती है जब सूरज की जब परिक्रमा करती है, यानी कि सूरज की जो रिवोल्यूशन करती है, तो ये उस हिसाब से ये खुद से भी स्पिन करती है और सूरज को परिक्रमा भी करती रहती है। और ये टिल्ट जो है 23.5 डिग्री होती है, ये आपको जाननी चाहिए। डेफिनेटली जियोग्राफी में आपने इसको पढ़ा भी होगा। तो अगर देखें यहाँ पे, अगर आप लोग सोच रहे होंगे कि ये टिल्ट अगर नहीं होता तो क्या होता, अगर सीधा सीधा 90 डिग्री होता, इक्वेटर ऐसा होता तो क्या होता, तो क्या होता कि सन की जो रे होती ये सीधा जो है, जो आप अगर बात करेंगे लगभग जून से लेके दिसंबर तक जो है नॉर्थ पोल पे ये डायरेक्टली आता और आफ्टर जुलाई टू दिसंबर जो है सीधा साउथ पोल में गिरता। तो क्या होता कि दुनिया में दो ही सीजन होते हैं, विंटर सीजन और समर सीजन। तो एक टाइम में क्या हो जाता है कि एक साइड में जो है एग्रीकल्चर हो, बहुत सारे इफेक्ट उसका देखने को मिलता है, चेंजेस ऑफ क्लाइमेट देखने को नहीं मिलता। ये बिकॉज थोड़ी सी टिल्टेड है, इसके वजह से ड्यूरिंग समर भी जो आप देखेंगे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में भी काफी कंट्रीज में भी वहां पे गर्मी होती है, एग्रीकल्चर मेंटेन होती है, साउदर्न हेमिस्फीयर में भी ये मेंटेन होती रहती है। यहाँ पे अभी देखिए कि ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट जो अर्थ की यहाँ पे नॉर्थ पोल और साउथ पोल में जहां पे ये इंटरसेक्ट करती है, इसको ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल और इसको ज्योग्राफिकल साउथ पोल बोला जाता है। अभी ये एक्सिस इस एंगल से जो है ये एक्चुअली मूव करती है जहां पे अर्थ की जो है मास डिस्ट्रीब्यूशन ज्यादा हो, यहाँ पे थ्रू अर्थ की मास डिस्ट्रीब्यूशन। तो इसके बारे में भी देखिए हम जब ग्लोबल वार्मिंग होती रहती है तो क्या होती है कि ग्लेशियर्स जो है ये पिघलती रहती है, जितना ज्यादा से ज्यादा मिलियंस ऑफ मिलियंस टन जो है यहाँ पे पानी आती रहती है। तो क्या होती है कि अर्थ की जो हाइड्रोस्फीयर जो है ये चेंज होती है, इसके हिसाब से अर्थ की मास डिस्ट्रीब्यूशन भी चेंज होगी और उसी के दौरान जो है ये पोल भी यहाँ पे शिफ्ट होगी। तो ये पोल जब यहाँ पे एक्सिस जब शिफ्ट होती है, पोल भी शिफ्ट होती है और इसी सिस्टम को यहाँ पे बोला जाता है पोलर मोशन। तो नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे जो नई स्टडी के हिसाब से ये बोला गया है कि 1990 के बाद जो है क्लाइमेट चेंजेस की वजह से, यानी कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो जिस स्पीड से बढ़ रही है, बिलियंस ऑफ टन्स जो है ग्लेशियर ये ओशन में पिघलती हुई आ रही है। तो इसके वजह से अर्थ की जो मास डिस्ट्रीब्यूशन अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग हो रही है और इसी के हिसाब से क्या हो रही है, ये एक्सिस भी उसी के बेसिस पे जो है अर्थ की जो बैलेंस को मेंटेन करने के लिए ईस्टवर्ड यहाँ पे डायरेक्शन में शिफ्ट हो रही है और इसी के हिसाब से पोल भी उसी के साथ थ्रू पोलर मोशन शिफ्ट हो रही है। अगर बात करेंगे हम 1995 से लेकर 2020 तक, यानी कि पिछले 25 साल में ये लगभग 17 टाइम्स फास्टर तरीके से हो रही है रादर देन 81 से 1995 तक जितनी हुई थी, यानी कि बहुत ही फास्टर तरीके से हो रही है। भले ही ये आपके डे लाइट में या फिर डे टाइम में कुछ मिली सेकेंड का ही फर्क लाता है, लेकिन ये देखने वाली बात है कि 17 टाइम्स फास्टर तरीके से हो रही है, तो बहुत ही बड़ी बात है यहाँ पे। और ये बोला जा रहा है कि पिछले 25 सालों में ये जो पोल जो है लगभग 4 मीटर शिफ्ट हुई है। भाई 4 मीटर बहुत ज्यादा मैटर नहीं करता है, लेकिन जिस वजह से यहाँ पे हो रही है ये बहुत सोचने वाली है। तो उसके मेन कॉजेस के बारे में भी डिस्कस करते हैं हम। तो कॉजेस जो है, पहला कॉजेस यहाँ पे बोला जा रहा है कि आइस मेल्टिंग। तो 1990 के बाद जो आइस मेल्टिंग हो रही है because of global warming बहुत ही ज्यादा हो रही है, तो इसी के हिसाब से पोलर ड्रिफ्ट हो रही है। एक्सिस जो है रोटेशन ये थोड़ी ईस्टवर्ड डायरेक्शन में चेंज हो रही है, शिफ्ट हो रही है, और उसी के साथ नॉर्थ पोल और साउथ पोल, तो साउथ पोल जो है वेस्टवर्ड डायरेक्शन में होगी इसके हिसाब से। और अगर बात करेंगे नॉन ग्लेशियल रीजन्स में, यानी कि जो टेरेस्ट्रियल रीजन्स में जो क्लाइमेट चेंज और unsustainable consumption of ground water के वजह से जो इरिगेशन के लिए हम लोग करते रहते हैं, उसके हिसाब से भी क्लाइमेट चेंज होती है, उसके हिसाब से भी चेंज होती है। यहाँ पे ग्राउंड वाटर डिप्लेशन, हम लोग अलग अलग यूजेस के वजह से, चाहे वो एग्रीकल्चर हो गई, ड्रिंकिंग पर्पजेस के लिए हो गई, इंडस्ट्रियल पर्पजेस के लिए, हम क्या करते हैं ग्राउंड वाटर को पंप करते रहते हैं। अभी ग्राउंड वाटर एक टाइम में जाके क्या करेगी, ये जो रिवर्स के साथ मैच करती है, रिवर जो होती है, रिवर का एक फ्लो ही होता है यहाँ पे, रिवर जाके फिर से क्या करेगी, जो सी के साथ यहाँ पे कनेक्ट करेगी। तो इन एंड आउट हम लोग क्या कर रहे हैं, रिवर की जो लेवल इसको कम कर रही है, और जब यहाँ पे बिलियंस ऑफ टन्स जो पानी जो हम लोग एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं उसके हिसाब से सी लेवल पे भी उसका डेफिनेटली इफेक्ट पड़ेगा। और फिर से उसको रीडिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए जो क्या होगा, अलग-अलग जगह से जो ग्लेशियर की जो पानी है, अगर आपने ओशन करंट में पढ़ा है तो ये भी ओशन की तरफ या सी की तरफ आती जाती है। तो इसको अगर देखेंगे इस इमेज से आपको ज्यादा आसानी से समझ में आएगा। ये देखिए, ये जो वेल है, यहाँ से जो आ, हम लोग एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, पंप करके हम लोग लेके जा रहे हैं, तो इससे क्या होता है कि जो फ्रेश वाटर लेवल यहाँ पे जो लाया जा रहा है तो सी वाटर लेवल भी इससे कम होगा। तो सी वाटर लेवल को फिर से इसको बैलेंस करने के लिए दूसरा जो ग्लेशियर यहाँ पे पिघलती रहती है इसका पानी भी आएगा, तो रीडिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे होती रहती है। तो इसके वजह से यहाँ पे जो है, जो अर्थ में जो मास ट्रांसफर यानी कि जो मास होती है ये अलग अलग डायरेक्शन में यहाँ पे हो रही है, और इसके हिसाब से ये जो है स्पिन ऑफ एक्सिस यानी कि एक्सिस ऑफ रोटेशन ये थोड़ी सी ईस्टवर्ड डायरेक्शन में चेंज होती जा रही है। और इसके हिसाब से अगर देखेंगे इसका मेन इफेक्ट जो होती है हमारे डे टाइम में पड़ेगी, यानी कि डेज जो है कुछ फ्यू मिली सेकेंड्स लंबे होंगे। बहुत ज्यादा घबराने की बात नहीं है, लेकिन मेन जो कॉजेस है इसके, ये कॉजेस बहुत ही सोचने वाली बात है। तो आशा करता हूं इससे आपको बहुत कुछ चीजें सीखने को मिला होगा। ये कंप्लीट एनालिसिस था regarding the shift in earth's axis. और ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगे इसको प्लीज लाइक कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए, इसको शेयर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है और आप लोग का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा इंस्पायर करता है और भी हार्डवर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, देखते रहिए Study Rise, take care, thank you and जय हिंद।